तुमसे कुछ बातें करूँगा रिश्तों के बारे में। रिश्ता तुम्हें पता है बहुत खूबसूरत सा शब्द होता है। अगर उस शब्द में एक पवित्रता है, छल कपट नहीं है, तो फिर उस रिश्ते के जैसा कोई रिश्ता हो ही नहीं सकता। मुझे पता है कि अगर तुम मेरे साथ जुड़े हो, मुझे इतना प्यार करते हो, मुझे इतना सम्मान देते हो, तो उसकी कोई बहुत ही ख़ास वजह है। मुझे इतना प्यार करने के पीछे शायद तुमने हमारे रिश्ते में एक पवित्रता देखी होगी, एक ऐसी पवित्रता जिसमें हमारे बीच में कोई छल कपट नहीं है, कोई स्वार्थ नहीं है। तुमने हमारे रिश्ते में एक ऐसा रिश्ता देखा है जिसमें बाबा और बच्चे का रिश्ता है। ठीक उसी तरह से अपने उन रिश्तों में भी कुछ खास देखो जो तुमसे जुड़े हैं, जो तुम्हारी परवाह करते हैं, जो तुमसे प्यार करते हैं और जो तुम्हारा सम्मान करते हैं। वो लोग जो तुम्हारे होने से उनको भी फ़र्क पड़ता है, ऐसे लोगों के साथ रहना पसंद करो, ऐसे लोगों के बीच में रहो जिन्हें तुम्हारे हंसने रोने से फ़र्क पड़ता है और जो तुम्हें हमेशा अपने साथ रखना चाहते हैं, हमेशा अपने पास रखना चाहते हैं। ऐसे लोगों की कद्र भी करो और ऐसे लोगों का सम्मान भी करो और ऐसे लोगों को हमेशा अपनी ज़िंदगी में अपने आसपास रखो, क्योंकि ऐसे लोग दुनिया में मिलने मुश्किल हो जाते हैं, मिलते ही नहीं हैं, बहुत कम मिलते हैं। और जब ऐसे लोग मिल जाते हैं तो वो बहुत ख़ास होते हैं और उन लोगों से कभी भी रिश्ता नहीं तोड़ना चाहिए, चाहे बेशक थोड़ा बहुत मनमुटाव क्यों ना हो जाए, लेकिन फिर उसी तालमेल के साथ अपने उस रिश्ते को बरकरार रखो। और अभी के लिए शुभ रात्रि मेरे बच्चे, सदा खुश रहो।